प्रस्न के उत्तर तक पहुचने के लिए आप मुझसे प्रस्न पूछेंगे जिसका उत्तर मैं हा या ना में दूँगा इसका अर्थ है आप क्लोस्ट कोष्टन पूछेंगे यदि आपने कोई असंबंदित प्रस्न पूछा तो मैं कहूँगा आपका प्रस्न इर्रिलेवेंट है तो चलिए देखते हैं सीचुएशन नमबर नाइन मिसेस दिपिका ने एक फिनरल एटन किया मिसेस दिपिका जो व्यक्ति की मृत्य हो गई उसको बिलकुल पहचानती नहीं थी वो बिलकुल अंजान व्यक्ति था मिसेस दिपिका के लिए मिसेस दिपिका ने टोटल फिनरल प्रोसेस में कोई भी हिस्सा नहीं लिया ना तो किसी चीज में उन्होंने रुची लिखाई इन फेक्ट यदि मिसेस दिपिका फिनरल में नहीं जाती थी तो कोई फरत नहीं पढ़ता था, फिनरल जिस तरह से हुआ, उस तरह से हो जाता था अब मेरा प्रस्न है, मिसेस दिपिका ने फिनरल क्यों अटेंग किया? आप सोचना शुरू कीचिए, प्रस्न पूछिए, और आपके प्रस्न कुछ इस तरह से होंगे मिसेस दिपिका पागल थी क्या? मैं कहूंगा नहीं नहीं, बिलकुल पागल नहीं थी आप कहेंगे, मिसेस दिपिका के पास कोई काम नहीं था क्या, समय बहुत ज़्यादा था मैं कहूंगा नहीं, मिसेस दिपिका व्यस्त थी, उनके पास समय बिलकुल नहीं था आप कहेंगे जो मर गया जिसकी मृत्तियों हो गई उसका संबंध कहीं दूर मिसेस दिपीका से है क्या मैं कहूंगा नहीं, दूर-दूर का भी कोई संबंध नहीं है In fact, दिपीका के कोई मित्रों का भी संबंध दूर-दूर से मरने वाले व्यक्ति से नहीं है अब आप कहेंगे मरने वाला व्यक्ति कोन था मैं कहूंगा ये प्रस्न इर्रेलेबेंट है इसका उत्तर मैं नहीं दे सकता आप पुछेंगे मरने वाला व्यक्ति मर कैसे गया मैं कहूंगा भाई इस प्रस्न का उत्तर भी नहीं दे सकता क्योंकि इस प्रस्ण का उत्तर हाँ या नामे नहीं हो सकता आप कहेंगे मरने वाले की मृत्यू नैचुरल हुई क्या स्वभागविक हुई क्या मैं कहूंगा नहीं मौत नैचुरल नहीं हुई आप कहेंगे मरने वाला व्यक्ति बुजुर्ग था क्या उसकी उम्र साथ साल से उपर थी क्या मैं कहूंगा नहीं उसकी उम्र साथ साल से नीशे थी आप कहेंगे कोई भयानक बीमारी से मरा क्या मैं कहूंगा नहीं कोई भयानक बीमारी से तो नहीं मरा आप कहेंगे उसकी मृत्यू एक्सिडेंट से हुई क्या मैं कहूंगा नहीं उसकी मृत्यू एक्सिडेंट से भी नहीं हुई आप पुछेंगे उसका मर्डर हुआ क्या मैं कहूंगा हाँ उसका मर्डर हुआ अब आप पुछेंगे दिपीका पोलीस में है क्या मैं कहूंगा नहीं पोलीस में तो नहीं है आप कहेंगे क्या DP का डिटेक्टिव है जासूस है क्या मैं कहूंगा congratulations आप उट्तर पर पहुँच गए Mrs. DP का in fact डिटेक्टिव है जासूस है और ये पता करने पहुँची थी कि मरने वाला किस तरह से मरा उसके बारे में लोग किस तरह की बाते कर रहे है अगले सेशन में फिर आप से मिलेंगे थैंक यू धनिवाद नमस्ते